उदयपुर में आज क्या कुछ हुआ आप देखिए हमारे साथ। नगर निगम के अतिक्रमण दस्ते ने बुधवार को दिल्ली गेट पर कार्यवाही को अंजाम दिया। नगर निगम अतिक्रमण दस्ते ने दिल्ली गेट पर जय भारत मिष्ठान और भोले मिष्ठान के बाहर लगे टेंट को हटाया। दुकानदारों ने त्योहारों को देखते हुए ट्रेन लगाकर अपना सामान सड़क पर रखकर क्षतिक्रमण कर रखा था, उसको लेकर आज नगर निगम की टीम मौके पर पहुँची और टेंट को कटवाने की कार्रवाई की। इस कार्यवाही के दौरान व्यापारियों का आक्रोश देखने को मिला। व्यापारी ने कहा कि त्योहारों के सीजन में भी निगम द्वारा कार्रवाई की जा रही है, जो बिल्कुल ही उचित नहीं है। निगम की कार्यवाही के दौरान वार्ड 50 के पार्षद गौरव प्रताप भी मौके पर पहुँचे और उन्होंने निगम के अधिकारियों से कार्यवाही नहीं करने की अपील की। कार्यवाही के बाद व्यापारियों ने अपने स्तर टेंट हटवाया। हरियालो राजस्थान कार्यक्रम में लहरिया प्रतियोगिता का आयोजन हुआ। आईसीडीएस व महिला अधिकारिता विभाग की 300 महिला कार्यकर्ता ने लहरिया साड़ी पहनकर हिस्सा लिया। कार्यक्रम में बड़ी संख्या में विद्यार्थी भी पहुँचे। उदयपुर ग्रामीण विधायक फूल सिंह मीणा व संभागीय आयुक्त राजेंद्र भट्ट भी कार्यक्रम में पहुँचे। उदयपुर में करीब 40 वर्षों से अधिक हाईकोर्ट बेंच की मांग को लेकर अधिवक्ता संघर्ष कर रहे हैं, लेकिन अभी तक उदयपुर को हाईकोर्ट बेंच नहीं मिली है। अधिवक्ताओं ने अब हाईकोर्ट बेंच की मांग को लेकर आंदोलन को उग्र करने की तैयारी शुरू कर दी है। बुधवार को मेवाड़ वागड़ हाई कोर्ट बेंच संघर्ष समिति के बैनर तले जिला न्यायालय के बाहर अधिवक्ताओं द्वारा धरना प्रदर्शन किया गया। बार एसोसिएशन के अध्यक्ष भारत जोशी ने बताया कि मेवाड़ और वागड़ की इस जायज मांग को लेकर अधिवक्ता करीब 42 वर्षों से संघर्ष कर रहे हैं। कुछ समय पूर्व आंदोलन को तेज किया गया था, लेकिन उसके बाद जनप्रतिनिधियों के आश्वासन के बाद आंदोलन को कुछ समय के लिए रोक दिया गया था, लेकिन अब फिर से आंदोलन ने राह पकड़ ली है और अब लगातार हाईकोर्ट बेंच की मांग को लेकर मेवाड़ वागड़ संघर्ष समिति द्वारा उदयपुर शहर में चक्का जाम, जिला कलेक्ट्री के बाहर प्रदर्शन, कैंडल मार्च और मशाल जुलूस कार्यक्रम आयोजित किए जाएँगे। मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय में इन दिनों नए प्रवेश को लेकर काउंसलिंग प्रक्रिया जारी है। वहीं काउंसलिंग प्रक्रिया के दौरान छात्र नेता भी एक्टिव नजर आ रहे हैं, लेकिन छात्र नेताओं के समर्थक सुखाड़िया विश्वविद्यालय परिसर में गाड़ियों में घूमते हुए हुड़दंग मचाते हुए नजर आ रहे हैं। छात्र नेताओं के समर्थक चलती हुई गाड़ियों के ऊपर और गेट पर खड़े होकर नारेबाजी करते हुए तेज रफ्तार में गाड़ियों को लेकर घूम रहे हैं और यहाँ पर इन्हें कोई रोकने वाला भी नहीं है। हालाँकि काउंसलिंग प्रक्रिया के दौरान प्रतापनगर थाने के जाब्ता मौजूद है, लेकिन छात्रों की संख्या काफी अधिक है, जिसकी वजह से इन हुड़दंगी छात्रों को रोक पाना मुश्किल होता जा रहा है। कारों के ऊपर और गेट पर खड़े होकर तेज रफ्तार से वाहनों से अगर कोई हादसा हो जाता है तो इसकी जिम्मेदारी किसकी होगी? क्योंकि विश्वविद्यालय प्रशासन काउंसलिंग में व्यस्त है तो वही पुलिस कॉलेज के गेट पर सुरक्षा में तैनात है।
लेकिन हुड़दंगी पूरे विश्वविद्यालय परिसर में घूम घूम कर नारेबाजी कर रहे हैं। सुखेर थाना इलाके में मूलवास तालाब में एक व्यक्ति की डूबने से मौत हो गई। नागरिक सुरक्षा विभाग टीम ने करीब तीन घंटे की कड़ी मशक्कत कर शव को तालाब से ढूंढ निकाला। मृतक की पहचान किशन गमेती पिता धुलाजी गमेती निवासी मूलवास के रूप में हुई। सफाई कर्मियों की हड़ताल खत्म, कचरे की ढेर जस के तस बने हुए हैं। जानकारी के अनुसार विगत दिनों नगर निगम के कर्मचारियों ने अपनी मांगों को लेकर अनिश्चितकालीन हड़ताल शुरू कर दी। सफाई कर्मियों की अनिश्चितकालीन हड़ताल से लेकसिटी में जगह जगह पर गंदगी के अंबार लग गए। सफाई कर्मियों की प्रशासन से बातचीत के बाद हड़ताल समाप्त कर दी गई। हड़ताल समाप्ति के बाद भी शहर में कई स्थानों पर गंदगी के अंबार लगे हुए हैं। इसी कड़ी में शहर के समोरबाग से किशनपोल मार्ग पर गवर्नमेंट प्रेस के सामने गंदगी अंबार लगा हुआ नजर आया। हरियाली तीज पर महादेव को जलाभिषेक कराया। जानकारी के अनुसार हरियाली तीज के अवसर पर महिलाओं ने स्नान आदि से निवृत्त होकर हरी रंग के वस्त्र धारण किए। तत्पश्चात पूजन का थाल जमाया। पूजन की सामग्री में पानी का भरा हुआ लोटा, फूल, बिलपत्र, कुमकुम आदि लेकर मंदिरों में महादेव की विशेष पूजा की। इसी कड़ी में बुधवार को ब्रह्मपोल के बाहर ताडेरेश्वर महादेव मंदिर प्रांगण पर महिलाओं ने महादेव को जलाभिषेक कराया। महादेव की प्रतिमा पर आंकड़े के फूल, कमल का फूल, बिलपत्र से महादेव का श्रृंगार कराया। श्रीफल मिठाई का भोग लगाया। अंदरूनी शहर में आवारा मवेशियों का जमावड़ा लगा रहता है। जानकारी के अनुसार शहर में बड़ी संख्या में देसी विदेशी मेहमानों के समूह घूमने के लिए आते रहते हैं। ऐसे में आवारा मवेशियों के जमावड़े से किसी अनहोनी का भय बना रहता है। अंदरूनी शहर में दूध तलाई, समोरबाग, सिटी पैलेस, जगदीश चौक, घंटाघर, पिछोला, चांदपोल, स्वरूपसागर आदि पर्यटन स्थलों पर बड़ी संख्या में देसी विदेशी मेहमानों के समूह परिवार के साथ घूमने आते हैं। ऐसे में कई जगह पर आवारा मवेशी झुंड बनाकर खड़े रहते हैं। ऐसे में विदेशी मेहमान अज्ञानतावश मवेशियों को दुलार करने लगते हैं। ऐसे में कोई मवेशी अगर भड़क जाए तो अनहोनी की आशंका से इनकार नहीं किया जा सकता। बता दें करीब चार पाँच वर्ष पूर्व जगदीश चौक सिटी पैलेस मार्ग पर विदेशी मेहमानों के समूह पर आवारा भविष्य के अचानक फड़कने से विदेशी युवक घायल हो गया। इसी कड़ी में बुधवार को शहर के ब्रह्मपुर दरवाजे के बाहर बड़ी संख्या में आवारा भविष्य का जमावड़ा देखा गया।
इस रात की सुबह नहीं होती जब तक हाथ में उसकी गर्माहट नहीं होती। चाय का प्याला अखबार साथ पुराना है, मिट्टी से जोड़ता है। खबरों की खुशबू से सारा घर महकता है, हर रंग में ढला कहानियों से किस्सों तक ले जाता है बेरोक टोक देश के हर हिस्से तक। ये हकीकत का आईना है, ख्वाबों को सच करके दिखाता है। Dainik Navajyoti आपके लिए, आपके साथ।
ये थे आज के मुख्य समाचार। विस्तार से जानने के लिए पढ़ते रहिए Dainik Navajyoti. Dainik Navajyoti के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और ताज़ा अपडेट के लिए बेल आइकॉन दबाएँ।